मुंडावर के समेब वर्ति गाउ रायपूर के धानसद धाम बंदिर में एक महीने पहले हतियार के बल पर हुई 6-7 लाक रुपे की लूट की वादात का ततारपूर पुलिस द्वारा खुलासाद नहीं करने वे आरोपियों को नहीं पकड़े से नाराज मुंडावर ब्रामन समाच के लोगों ने ब्रामन समाच अध्यक्ष जसाई सरपंज विरेंद्र पंडित के नेतरतों में आज मुंडावर तैसिलदार मदन सिंग को मुख्यमंद्री के नाम ग्यापंसवपा है और आरोपियों की 20 दिन में गिरफतारी नहीं होने पर धरना प्रदर्शन और आंदोलन की चेटामी दी है तैसिलदार ने जल्दी ही गिरफतारी का भरोसा दिलाया है समाज अध्यक्ष विरेंद्र पंडित ने कहा कि ततारपूर थाना शेतर के गाउ रायपूर के धानसर धाम मंदिर परीसर में मंदिर महनतों पुजारी से मार पिट कर हतियारों के बलपा 6-7 लाग रुपए की लूट करने के मामले में ततारपूर पूलिस अब तक किसी भी नतीजे पर नहीं पहुं सकी है और मंदिर में इस तरह की वादात होना बहुत ही निंदनीय है वादात की एक महिने बीच जाने के बाद भी पूलिस के हाथ खाली है जिससे मंदिर में धहशत का माहौल है ग्रामणों का कहना है कि इससे पहले भी रायपूर गाओं में दो से तीन बाल लूट की वादात पोचुकी है लेकिन ततारपूर पुलिस उनका भी अब तक खुलासार नहीं कर पाई है जिससे ग्रामवासियों में भैका माहौल है इस मामले में पुलिस खुल कर बोलने से परीज कर रही है गत 31 अगस को रातरी एक से दो बजे के बीज साथ हतियार बन बदमाशों ने रायपूर गाओं के धान सर्धा मंदिर में प्रवेश किया मंदिर में गुस्ते ही बनमाशों नम्हेंत राखावदास की कनपटी पर रिवॉल्वर लगा कर पास में सो रही रामदास के साथ मारपीट कर अलमारी में रखे 6-7 लाग रुपे लूट कर फरार हो गए दे इस दौरान हभी सिंग शर्मा, दुरगा प्रसाद शर्मा, रामपाल शर्मा, लक्षमीन अरायन शर्मा, अन्नू शर्मा, एड्वकेट नागराश शर्मा, अमित तिवाडी, सर्तेन अरायन शर्मा, सुखी नंदन शर्मा, साइद सैक्रोलों को पस्तित रहे हमने आज मुक्षि मंतर जी के नाम तैसिलार जी को हमने ग्याफन दिया है हमारे मुदावर तैसिल में राइपोगा में हो वहां हमारे मंदिर है वहां रामदाजी और रागवदाजी के साथ उनके साथ मार्पेटे राज को 31.2.3 को जो गटना हुई वह बड़ी निल्दनी ग मुदावर तैसिल में कारे लेके बाहरा हमारा दर्ना प्रदेशन रहेगा बहुत धन्यवास है